हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक तो मैं यूट्यूब चैनल फ्रेंड्स मैं रितु बाद्स एक बार फिर से स्वागत करते हूं अपने चैनल में आपका तो फ्रेंड्स आज का हमारा जो टॉटिक है वो एक बहुत ही इमपॉर्टेंड है लेडिस के लिए तो फ्रेंड्स अगर आपको लगता है कि आपके face के according आपके जो hands है वो dark है या फिर आपकी arms जो है वो आपके face से matching नहीं होती है तो ये बिल्कुल भी अच्छी बाप नहीं है ये गंदा लगता है देखने वलों को तो खुद को भी अच्छा feel नहीं होता तो friends जैसे हम अपने face की care करते हैं तो हमें अपने arms और hands की care करनी चाहिए जिसे की वो बिल्कुल face जैसे safe clean रह सकते हैं तो friends थोड़ी सी मेहनत लगती है तो चलिए अपने लिए थोड़ी सी मेहनत करते हैं मैं आपको आज बताऊंगी एक छोटी सी remedy जिसे की आपके जो arms और hands है वो बिल्कुल आपके face की तरह तो मैं आपको बताती हूँ क्या मैं remedy यूज करती हूँ और मैं आपसे वो शियर भी करती हूँ तो देखे friends कैसे बनाते हैं वो remedy और कैसे यूज करते हैं हाँ तो friends चलिए स्टार्ट करते हैं ये सबसे पहले मैंने लिया है coffee powder और इस कटोरी में है चीनी नमक और थोड़ा सा half nimbu का रसमे ने निकाला हुआ है तीनों चीजें एक में ही है और ये दोनों tomatoes है और ये मेरे पास एक soft सा brush है तो अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं आप कोई भी खराब toothbrush भी यूज कर सकते हैं और अब देखिए हम इसको कैसे यूज करते हैं ये सबसे पहले tomato है जो coffee powder उसके उपर हम लगाएंगे और उसको अपने hands और arms पे रब करना शुरू कर देंगे ये देखिए साथ साथ tomato का जो juice है वो भी निकल रहा है थोड़ा थोड़ा प्रेस करते रहें और साथ में जो coffee है वो भी apply हो रही है friends tomato में भी एक ऐसी प्रपर्टी होती है जो की जिसको bleaching प्रपर्टी बोलते है ये भी skin को whitening देता है और coffee में भी बहुत अच्छी प्रपर्टी होती है जो skin को brighten करती है और हमारे जो tanning है उसको खतम करती है अब ये जो नमक और lemon और चीनी का था हमारा mixture अब इसके साथ भी व और हमारी जो जितनी भी dead skin है वो निकल जाएगी और जितनी भी tanning है वो भी remove हो जाएगी तो friends ये जो गांठे होती है हमारी ये दिखिए यहाँ पे mostly यहाँ पे बहुत काला पन कईयों के होता है तो वहाँ पर आप ज़्यादा रगड़े ये आप legs पे भी कर सकते हैं, foots पे भी कर सकते हैं अब मेरे पास जो brush है मैं उसको use कर रही हूँ ये बहुत काम आने वाला brush है फिर भी अगर आपके पास नहीं है तो आप कोई भी खराब पुराना tooth brush यूज कर सकते हैं ये दिखिए अच्छे से इसके साथ बिल्कुल जो जमी हुई मैल है वो निकल जाएगी, elbow को बिल्कुल न भूलें, यहाँ पे आप tomato का लगा के juice और उसको अच्छे से रब करें, brush के साथ साथ करें friends मैं करती रहती हूँ अपनी arms, hands साफ तो आपको इतना फरक नहीं पता चलेगा क्यूंकि मेरे तो साफ ही है hands और arms क्यूंकि मैं week में एक बार इसको जरूर ट्राइ करती हूँ तो लेकिन देखिए, 5-10 मिनिट बाद यह मैंने wash कर दिया है, अब इसको अच्छे से पहुंच लें, इसके बाद हमारी skin dry हो जाती है, गंदगी बिल्कुल निकल जाती है और इसके बाद कोई भी आपके घर में body lotion या फिर अगर पड़ा है, अगर नहीं भी है दोनों चीजें तो आप दूद की जो मलाई होती है वो लें और ज्यादा ज्यादा अपलाए करके इसको अच्छे से मसाज करते रहें इससे क्या है कि हमारी skin पहले तो साफ हो चुकी है लेकिन अब वो glowing हो जाएगी, एकदम से moisturize हो जाएगी तो friends ऐसे आप ये छोटे छोटे tips करते रहें, तो आपकी देखना कि arms और hands कितने अपने आपके face जैसे खूबसूरत हो जाते है ये छोटी-छोटी जीज़ें हैं, जो मैं घर में करती रहती हूँ और देखिए, 40 प्लस age में मेरे hands पे कोई नहीं है, spot नहीं है, बिल्कुल साफ है अभी मैंने आपको एक अपनी arm पे apply करके दिखाया है, तो आप दोनों पे ऐसे ही use करें फुट्स पे भी कर सकते हैं, legs पे भी कर सकते हैं, neck पे भी ये use कर सकते हैं अब ये मेरी arms में आपको ज़्यादा फरक नहीं नज़र आएगा, क्योंकि मैं तो week में एक बार करती हूँ अगर आपकी arms ज़्यादा tanned हैं, तो आप करके देखें, आपको फरक उसी time पता चलेगा तो friends, ये थी remedy तो देखा friends, कितना असान है इस remedy को बनाना और use करना तो friends, week में एक बार कम से कम इस remedy को ज़रूर use करें use करने का procedure मैंने आपको बता दिया है तो friends, बहुत आसान है अपने skin को clean रखना तो सिरफ चेहरे की तरफ ध्यान न दें जब हमें कोई देखता है, तो उसका ध्यान हमारे चेहरे के साथ साथ हमारे hands, arms पे पी जाता है तो देखने वालों को बहुत गंदा लगता है अगर हमारे हार्थ या बाजू काले हो और सिरफ फेस चमक रहा हो तो friends, अपने लिए खुद के लिए time निकाले और ये चोटी-चोटी चीज़े करें और खूबसूरत रहें तो friends, कैसा लगा ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को प्लीज लाइक कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं ऐसे चोटे-चोटे जो ब्यूटी के टिप्स है आसान से वो मैं आपसे शेयर कर सकूँ तो friends, मिलते हैं अगली वीडियो में एक और अच्छे से इंटरस्टिंग से टोपिक के साथ बाई-बाई friends झाल